मैं आप सब का स्वागत करता हूँ और विकुल भाई जी का वो प्रशन जो मेरे ख्याल से बहुत क्लियरिटी से तो आज मेरे बीच मेरे मित्र मेरे दोस्त मेरे बड़े मेरे बज़र्ग मैं अकेला था अकेला हूँ आपका स्वागत है और हमारे बड़े राजंदर गुपाल व्याज जी उन्हीं के पास होता है तो मैं हमारे विकुल भाई जी को तो हाइलाइट करूंगा ही क्योंकि यही वो चीते रहें जो अपनी कला कोशल से दूसरा इनको कहा मेरे गुरुजन और आज के मेरे मेहमान समय से लड़ने के लिए तयार रहता है इंसानिक फीटर रहता है निवे दन कर रहा हूं मैं आपको अपने मेमानों से मुखादिब कराता हूं सबसे पहले हमारे उपेंदर अनु जी हम ना बदलेंगे वक्त की रफ्तार के साथ जब भी मिलेंगे अंदाज बयाँ पुराना ही होगा तो आज मेरे बीच, मेरे मित्र, मेरे दोस्त, मेरे बड़े, मेरे बजर्ग, मेरे गुरुजन और आज के मेरे मेहमान नवशकार, मैं विकुल शर्मा, आप सभी का, अपने दर्शकों का, कभी और इसकी कृती में स्वागत करता हूं मैं आपको अपने मेमानों से मुखादिब कराता हूं सबसे पहले हमारे उपेंदर अनु जी, आपका स्वागत है और हमारे बड़े राजेंदर गुपाल व्याज जी तो आज हमारी जनता के लिए आप क्या संदेश, क्या अपने पिटारे से निकालेंगे एक शायर की जुबानी क्या होगा आज मैं अपनी बात एक मुत्यक से ट्रारंग करना चाहता हूं मैं अकेला था, अकेला हूं, अकेला ही रहा मैं अकेला था, अकेला हूं, अकेला ही रहा मेरे घर दर्द और मुसीबतों का मेला रहा मेरे गर दर्द और मुसिबतों का मेला रहा प्यार पाया नहीं, बस लोगों की दुतकार मिली प्यार पाया नहीं, बस लोगों की दुतकार मिली उजाला रूठा मुझसे और अंधेरा फेला रहा उजाला रूठा मुझसे और अंधेरा फेला रहा और निवेदन करना चाहता हूँ कि कई खुद्दार जिन्दगी को हसके जीते हैं क्या बात है वाह कई खुद्दार जिन्दगी को हसके जीते हैं गरणा के जख्म प्यार की सुई से सीते हैं गरणा के जख्म प्यार की सुई से सीते हैं प्यार है मानते हैं कि प्यार नाम है समर पन का मानते हैं की प्यार नाम है समर पन का होके सुकरात गरल मुस्कुरा के पीते हैं होके सुकरात गरल मुस्कुरा के पीते हैं और एक मुक्ते को मेरे इच्छा है कि मैं और पड़ू। असीम दुख पड़े लेकिन हरमानी है। तो व्यक्ति सब तरफ से हार जाता है। विल्पावर समात हो जाता है। लेकिन मेरे ऐसा मानना है कि मुशिबत आदमी को बहुत ज़्यादा मजबूत बना देती है। वो हर वक्त समझे लड़ने के लिए तयार रहता है। यह इंसानी फित्रत है। निएदन कर रहा हूं। असीम दुख पड़े लेकिन हरमानी है। मैने सागर से मोती ढूंडने की ठानी है। मैने सागर से मोती ढूंडने की ठानी है। स्रम करने से मैं नहीं कभी भी घब राता। स्रम करने से मैं नहीं कभी भी घब राता। जिंदगी को बहुत करीब से ही जानी है। और नहीं दन करना चाहता हूं। आज इतने बढ़िया श्रोता और मेरे अग्रज हिंदुस्तान के बहुत बड़े कीटकार के रूप में प्रशिद भाहिराजंद्र गोपाल जी आज इस मंच पर है। उनके साथ कावय पाथ करके मैं गौर्वानवित हूं। एक गीट पढ़ने की मेरे इच्छा है आज इस मुके पर। कि मैंने गीट पढ़ा था कबीर दाश जी का चदर या जीनी रे जीनी। तब मेरे मन में कलपना उठी कि आज के युग में कबीर दाश जी होते हैं। और काश वो कलपना रूपी है यतारत रूपी चाडर। उनको उनके कुछ लोगों को जो आज के हालात पे हैं। उन विशेश लोगों को मिल गए होती। तो कबीर दाजी जिस चादर के लिए जिन्दगी भर अपसौस करते रहे कि मैं इस पे कई दाग नहीं लग जाए ये कई मेली नहीं हो जाए जो इस शिश्वर ने मुझे दी इसको मैं वैसी के वैसी वापस लोटा दूँ इसी प्रेयत में लगे रहे लेकिन आज की हालात में इस के लिए कुछ वी आइपी लोगों को stores की कुछ वीसिस्थ लोगों को अगर वो जिए जाती है तो इसका क्या खाश्र होता मेरी कल्पना anac. क्षे शड़ा. अच्छे बूगर गुक इक जाडर दी रब ने हम को नहीं संभाला हमने एक चादर दी रब ने हम को नहीं संभाला हमने और खून के छीचे डाल के गंदा कर दिया मिलकर सबने तो ये मेरी है ये मेरी है कह के लगे जगडने और सब गुम खोटे फैंके आपस में ही लग गे लडने तो सब गुम खोटे फैंके आपस में ही लग गे लडने तो बोने दिये थे आम मदर हमने बबूल ही बोए और मेली चादर दे कबीरा बेठा बेठा रोए और कि लोगों के मिले जी कि चादर मिल गई नेता जी को फूले नहीं समाए और ओड के चादर गर-गर भीख वोट की लेने आए और भाग से मिल गई कुरसी बूले अपने और पर आए और जनता चाहे भूखो मर जाए ये तो मौझ उड़ाए तो देश जल रहा डंगों में ये तानच दर्या सोए और मेली चादर दे कबीरा बैठा बेठा रोए एक चादर दी रब ने हमको नहीं संबाला हमने और खून के छीटे डालके गंदा कर दिया मिलकर सबने तो ये मेरी है ये मेरी है कहके लगे जगडने और सब ये मुखोटे फैंके आपस में ही लग गए लड़ने तो बोरे दिये थे हम अगर हमने बबुजी बोए और मेली चादर देख बीरा बेठा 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 निवेधन का रहा हूं दूसा वेकती कौन जिए चादर प्राफ्त है हमेरे देश के अंदर दो खास विशेश वेकती है जिसको इश्वर ने चादर नहीं दी लेकिन वो इश्वर के मूँ लगे थे तो चादर मांग लाए कि हमें भी दी जिए कौन थे मुला जेखरी कि पंडित मुला मिलकर रब से चादर मांग के लाए और बक्तों और मुरीदों में तकरीर आप फरमाएं बक्तों और मुरीदों में तकरीर आप फरमाएं तो मंदिर तोड़ो मजद तोड़ो कहके ये लड़वाएं और निर्दोशों की लाशों पे ये बेठ के रोटी खाएं तो खून से रंग गई चादर को क्यों उपदेशों से धोएं चा बात है और मेली चादर दे बहुत अच्या बेठा बेठा एक चादर दे रबने हमको नहीं संभाला हमने और खून के छीटे डालके गंदा कर दिया मिलकर सबने तो ये मेरी है मेरी है कहके लगे जगणने और सब्यों मुखोटे फेके आपस में ही लग गए लड़ने तो बोने दिये थे हम अगर हमने बबूल ही बोये और मेली चादर दे कबीरा बेठा बेठा रोये और और किस-किस को मिले एक सक्सोर चादर दी धनवान को तो वो भी संभाल नहीं पाया और चूसा खोन गरीबों का चादर पर दाग लगाया क्योंकि मेरा जास ये बानना है कि पैसा इमानदारी से इतना नहीं कमाये जा सकता कि जिससे वेभव चर्मोत कर्श पर पहुंचे दाल रोटी का जुगाड या अच्छी तरह से जीवन यापन का जुगाड हो सकता है तब वो ऐसा ही आता है तब मैं ये कहना चाहता हूं कि चादर दी धनवान को तो वो भी संभाल नहीं पाया और चुसा खोन गरीबों का चादर पर दाग लगाया कि देख की इसके करतूते मानवता भी शर्माए और खुली सडक पर एक तारा ले एक बंजारा गाए तो करता क्यू धन का जनून तू पाप की गठरी डोए और मेले चादर दे कबीरा बैठा बैठा एक चादर दी रब ने हमको नहीं संभाला हमने और खुन के छीचे डाल के गंदा कर दिया मिलकर सबने तो ये मेरी है ये मेरी है कहके लगे जगडने तो सब दिम खोटे फैंके आपस में ही लगे लडने तो बोने दिये थे आम अगर हमने बबूल ही बोये और मेले चादर दे कबीरा बे और एक ऐसे शक्स को चादर मिले जिसको चाहिए ही नहीं थे कि संत फकीर को चादर दी तो बोले क्या करना है हम साधू है यहाँ वहाँ विच्रण करते रहना है हम साधू है यहाँ वहाँ विच्रण करते रहना है यह सारा आताश चादर धरती लगे बिच्छोना और प्रभू बजन को करते करते नींद लगे तो सोना और नवे दंकरना चाहरा हूं कि चादर और चिंता कैसी कि चादर हो गई दागी तो और चादर हो गई दागी तो और खून की छीटे डालके गंदा कर दिया मिलकर सबने तो ये मेरी है ये मेरी है कहके लगे जगडने और सब ये मुखोटे फैंके आपस में ही लगे लडने तो बोने दिये थे हम अगर हमने बबूल ही बोए और मेले चादर दे कबीरा बैठा बैठार बैठार का बात है बड़ी आनुजी बड़े प्यार है कहनवास पर इस गीए को कहरा आप में हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत साथ आपका जीप हम खुश किसमत हैं कि आप आएं आपने हमें इतना बड़ी अकलाम अपनों लि चोटी से मेरी एक प्रशन है मेरे मन में जो मैं आप दोनों से जानना चाहता हूं कि इस इतनी भागती दौड़ती दुनिया में इतनी तेज दुनिया में एक शायर जो सुनने वाले से डिमांड करता है उसे सुनने वाले कैसे चाहिए होते हैं क्या सोचता है वो सुनने वा इस बीच में में बात कह रहा हूं, विकल भाई, बोत बड़े है, इनकी अपना विजन पहला है, जो है, उसका बोत बढ़ा है, मेरी दुस्टि मुझे क्या लगता है, शुरौता कविता के दो पार्ट हो गए है, सहाईति कविता, मंची कविता. मंची कविता में, चाहे बुद्धी जी वह हो, सहाईतिकार हो, कोई भी हो, वो सिर्फ मात्र मन्वरेंजन की द्रष्टी से आता है, कि कुछ हा, कुछ मन्वरेंजन हो जाएगा। वो कभी ता ढूने आता भी नहीं है, कभी ता ढूने के लिए वो पुष्टके पड़ेगा, वो करेगा, जो क्या लिखा ये और वहां ये आता है, और कुछ मात्र मनुरेंजन के लिए आते हैं, तो कभी की मजबूरी ये होती है, क्योंकि जो आयोजा को ने बुलाता है, वो कि मेरी पब्लिक, मेरी शुरता पसंद रहें, तो वो आयोजा के इशारे पर ना आते हैं, और तब वो केवल पब्लिक का अनुरेंजन, मनुरेंजन करने के लिए, उसकी मनमफिक चाह वो वीरस हो, चाह हाथ से हो, चाह गीत हो, चाह गजल हो, चाह नजम हो, कोई भी बड़ विदा हो पर वो उसके लिए लेकिन जब धीरे धीरे इस रंग में रंग जाता है वो कविता के रंग में रंग जाता है तब कभी जो है पता लग जाता है उसे अब ये बंदा आ गया तब वो कविता क्या होती है वो बताता है और धीरे धीरे करके जैसे शहद उतारा जाता है नगे इस तरह से उतारता है और शोपता इतना आनन्दित हो करके लेता है कि कभी मन्चों पर भी कभी कभी बहुत सुन्तर कभिता हैं कही लिए प्रियोक निरंतर होते रहे नहीं क선पर और वह कभी सम्मेलेंग बहुत जदा सफल होते हैं बहुत खूब, बहुत खूब, तो ग्याजी मेरा आप से निवेदन है, अनु जी ने तो अपना काम कर दिया है, अब आप हमें कुछ अपना लिखा हुआ कलाम हमारे दर्शकों को और हमें सराए। मैं आप सब का स्वागत करता हूँ, और विकुल भाई जी का वो प्रश्ण जो मेरे ख्याल से बहुत क्लियरिटी से अनु जी ने कह दिया, लेकिन मैं एक छोटी सी अलग हट करके बात करके को बात हो, इसलिए मैं बीच में बोला नहीं तो नहीं, जी, मैं इसलिए थोड़ा स भिन बात कहूंगा, वैसे तो मैं अनु जी से अभिन हूँ, पर जहां आयाम की बात है, इसमें एक भूमिका संयोजन करता है, और एक एंकरिंग करने वाले की भी होती है, श्रोता से कवी का संबन्द जोडने में जो प्रतम भूमिका है, वो संयोजन की होती है, क्योंकि वो हमारे पूर वो जो फर्टिलाइज करता है, जो उदास मन, जो टेंशन भरा मन लेकर के शोता हमारे पास आता है, उसको दस-पांच मिनिट में एक कुछल सेयोजन इतना फर्टिलाइज कर देता है, उनके एंकार के, फरस्टेशन के, पीड़ा के, चिंता के, जो ढेले होते ह है न, उनको तो ये पहली, उनके खेत को इतना शांदार हांक देते हैं, कि जब हम कविता की बात करते हैं, तो वो मौसम बना देते हैं, वो एट्मोस्पिर बना देते हैं, और चाए कितना ही उदास, चिंतितिया, कम आईक्यू वाला शोता भी हमारे पास आए, तो मैं प्रशाद में भोजन बनाने वाले की होती है, हलवाई शब्द का आप देखेगा, उसमें मौल शब्द है कि जो सामान पढ़ा है, वो प्रॉबलम है, वो समश्या है, और उस समश्या का हलवाई वाइस नगे है, वाका नगे है, बिलकुल बिलकुल चाही बात है, वहाँ प बिलकुल भाई जी को तो हाइलाइट करूंगा ही, क्योंकि यही वो चीते रहे हैं जो अपनी कला कोशल से, दूसरा इनको कहां किस कवी को कहां कैसे प्रस्तूत करना, ये कोशल इनका होता है, तो उचित समय पर उचित विधा का कवी कैसे प्रस्तूत किया जाए, इसलिए आपने देखा होगा, बहुत सारे कवी, जिनकी अपनी पहचान बनाने की बहुत बड़ी जिद होती है, या एक आक्रामकता होती है, या टीम स्पिरेट से नहीं खेलके, वो बहुत बार अपनी आँखों से तरस्ते हुए, वो सहयोजा की और निगा फेकते हैं, मुझे इस स सहयोजी की सीधी नहीं का ओडियंस को मेरी इस ओडियंस को इस समय किस चीज की जरूरत होती है, तो इस तरह से ये डाइगनोसिस और ट्रीटमेंट दोनों के युगमिह कहलाते मेरे थे, जैसे किसी चिकित्सा के क्शेतर में एक डॉक्टर सबसे पहले दवा से पहले मुझे अच्छा लगेगा, मुझे अच्छा लगेगा, आगी बात, मैं ये चाह रहा हूँ कि आज कल के जो कभी मन से उनकी क्या इस्तिती हो रही है, अनु जी बहुत बढ़िया बात कही, ये वेल्यू क्राइसिस का यूग आया है, मुल्य हींता का यूग है, और इस पर मे मैं बहुत बोलता हूँ कि आज के युग में व्यक्ति को बैमान होने में नहीं, इमानदार होने में शर्म आती है, क्योंकि नन्यान में के बीच में वो एक इमानदार फसा हुआ है, उस नगड़े में वो तूती के आवाज आ नहीं रही है, इतना औरकेस्ट्र बजरा है, तो मैं यह नहीं कहूंगा, हमारे इसी स्टूडियो में कविता जी है, वो जो डायलोग्स लिखती है, समवाद लिखती है, उनका एक समवाद मुझे याद आता है, कि हमारे यहां यह विज्यापन क्यों आ रहे हैं, जब किसी जूट को सत्य में परिवर्तित करना हो, तो व समंदित कोई छोटा सा प्रशन और हो तो बोलीगा, नहीं आप मेरे को अभी आ रहा है, जी बड़ी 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 नॉन फॉर्मल चर्चा भी है यह, हाँ, तो आपने एक स्लोगन बुला था, कोई गायवाई के सम्वाद में, हाँ, हाँ, अच्छा याद दिला, हम उसको जल्दी समेटे हैं, अरो बहुत जल्दी है, अरो गाय का प्रशन है, गाय से बोला जीवता, आपको जगत में कोई मिले के नहीं है, मैं किसी अन्य परानी की, आप तो मुझे ये बताई, एक छोटा सा सीने एक लाइन का, कि एक व्यक्ति गाय के गले में रसी मने होई है, या गाय आदमे से बन्दी हुई है, इसी यह दोन एक दूसरे से बन्दे हुए है, थो इन एक दूसरे से बन्दी होना है, तो यह काऊँगा, आच्छी बात है, ऑडियन्स इस पर जर् swiftly है, मैं चाहूँगा कि हम इसी सवाल को यहीं छोड़ देते हैं, यहीं ब अगली बार एक साथ किनों जुड़ेंगे, हम इस प्रशन को यहीं से शुरुवात करेंगे और देखेंगे कि हमारे ओर्डिन्स हैं भी का सोच और और फिर मैं आपसे इसका सवाल के जवाब लूगा, तो फिलाल समय की नजाकुत को देखते हुए मैं इसको आज की कारेगरम क को यहीं खतम करता हूँ, हमें खतम करना पड़ रहा है और आपसे जल्दी मुलकात होगी, आप अपने घर पर स्वस्त रहें, व्यस्त रहें, और अपना ख्याल रखें, दियान रखें, शिव ब्रात्री, नमस्कार. झर झाओें, जव कारें, ची एंपना स्वस्त रहें, भी नमस्कार.